Hello friends, movie lovers channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज एक American western film Butch Cassidy and the Sundance Kid का एक्सप्लेनेशन देखते हैं, जो रिलीज हुई थी 1969 में और इसे डायरेक्ट किया था जॉर्ज रॉय हिल ने और इसकी स्टोरी लिखी थी विलियम गोल्डमैन ने। दोस्तों, हॉलीवुड की बेस्ट वेस्टर्न फिल्म्स में से एक है ये। आज ये क्लासिक बन चुकी है। 53 इयर्स बाद भी इसकी इंपॉर्टेंस बनी हुई है। अमेरिकन फिल्म इंस्टीट्यूट की 100 ग्रेटेस्ट अमेरिकन फिल्म्स में इसकी रैंक है 73 और अमेरिकन फिल्म इंस्टीट्यूट की टॉप 10 ग्रेटेस्ट वेस्टर्न फिल्म्स में इसकी रैंक है 7। ये फिल्म एक सच्ची कहानी पर बेस्ड है। आज से तकरीबन 120 साल पहले, मतलब कि ईयर 1900 की बात है, जब अमेरिका के वाइल्ड वेस्ट इलाके में दो बदमाश हुआ करते थे जो ट्रेन डकैतियां करते और कई बैंक्स को भी लूटा था उन्होंने। एक का नाम था रॉबर्ट लिरॉय पार्कर, जिसे Butch Cassidy के नाम से जाना जाता था, और उसका दूसरा साथी हैरी लॉन्ग बफ, जिसे Sundance Kid के नाम से जाना जाता था। होल इन द वॉल इनके गैंग का नाम था और Butch Cassidy इनका लीडर था। तो दोस्तों, ये फिल्म इन्हीं की कहानी बताती है और जब कानून इनके पीछे पड़ता है तो कैसे इन दोनों का अंत होता है। मेन कास्ट में हॉलीवुड के दो लेजेंडरी एक्टर्स पॉल न्यूमन और रॉबर्ट रेडफोर्ड हैं और साथ में कैथरीन रॉस और स्टोथर मार्टिन भी हैं। IMDb Rating है 8। चलो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं Butch Cassidy and the Sundance Kid की स्टोरी। ईयर है 1899। अमेरिका के वायोमिंग नाम की एक जगह है जहां एक पहाड़ी इलाका है जिसका नाम है होल इन द वॉल। यहीं पर Butch Cassidy का गैंग छुपता है और रहता है। Butch Cassidy और Sundance Kid दोनों अपने ठिकाने पर लौटते हैं, ये पता लगाने के लिए कि कैसिडी के गैंग ने हार्वी लोगन को अपना नया नेता चुन लिया है। ये दोनों काफ़ी टाइम से अपने गैंग से दूर रह रहे थे। लोगन गैंग की लीडरशिप के लिए चाकू से लड़ने के लिए कैसिडी को चुनौती देता है। कैसिडी चालाकी से उसे हरा देता है, लेकिन Union Pacific Overland Flyer train को उसके पूर्व और पश्चिम मतलब दोनों तरफ से लूटने के लोगन के आइडिया को मान लेता है। ये डकैती ज़बरदस्त होगी और ज़्यादा से ज़्यादा पैसा वसूल करेगी। पहली डकैती सफल हो जाती है। जश्न मनाने के लिए कैसिडी पास के एक शहर में एक वेश्यालय जाता है और देखता है कि टाउन का मार्शल Butch Cassidy को ट्रैक करने के लिए एक दल को संगठित करने की कोशिश कर रहा है ताकि hole in the wall gang को पकड़ा जाए। बट किसी को इंटरेस्ट नहीं है, बल्कि वहाँ एक साइकिल बेचने वाला सेल्समैन है। साइकिल को देखने में लोगों को इंटरेस्ट है, ना कि पुलिस की टीम में भर्ती होने में। सनडेंस अपनी लवर एट अ प्लेस, जो कि एक स्कूल टीचर है, उससे मिलने जाता है। दोनों एक साथ रात बिताते हैं। कैसिडी अगली सुबह उनके साथ जुड़ जाता है और अपनी नई साइकिल पर सवारी के लिए एट अ प्लेस को ले जाता है। दूसरी ट्रेन डकैती पर कैसिडी ने तिजोरी को उड़ाने के लिए बहुत ज़्यादा डायनामाइट का यूज़ किया, जिससे विस्फोट इतना बड़ा होता है कि ट्रेन की एक बोगी पूरी तबाह हो जाती है और पैसा हर जगह उड़ जाता है। जैसे ही गैंग पैसा इकट्ठा करने के लिए हाथ पांव मारता है, एक दूसरी ट्रेन से छह लोगों की टीम आ रही है इन सबको पकड़ने के लिए। सब भागते हैं, कुछ गैंग के मेंबर्स मारे जाते हैं और Butch Cassidy और Sundance Kid किसी तरह वहाँ से भागते हैं। दोनों एक ब्रोथल मतलब कि वेश्यालय में छुपने की कोशिश करते हैं, बट वहाँ से भी उन्हें भागना पड़ता है। अब दोनों किसी तरह से शेरिफ ब्लेडसो से मिलते हैं, जो उनका दोस्त है। वो कहते हैं कि वो माफ़ी मांगना चाहते हैं सरकार से और सरेंडर करना चाहते हैं, लेकिन अब शेरिफ कहता है कि तुमने इतनी सारी डकैतियाँ की हैं और बैंक लूटे हैं, अब तुम्हें माफ़ी नहीं मिलेगी, बल्कि तुम्हें अब सब मिलकर मार देंगे, मतलब कि पुलिस की टीम तुम्हें ढूंढ रही है और अगर बचना है तो यहाँ से भाग जाओ। अब Butch Cassidy और Sundance Kid को टेंशन होने लगी है, क्योंकि जो उनके पीछे छः लोगों की टीम पड़ी है, वो उन्हें ख़त्म करके ही रहेगी। अब वो पहाड़ी इलाके से निकलने की कोशिश करते हैं। ये बहुत ऊबड़ खाबड़ इलाका है, चट्टानी इलाका है ये। दोनों एक बहुत ऊँची पहाड़ी पर छिप जाते हैं और वो जो छः लोगों की टीम है वो साफ देख पाते हैं दोनों। दोनों एक जगह फंस जाते हैं जहाँ सीधे नदी होती है और बुच कहता है कि कूद जाने में ही फ़ायदा है, बट सनडेंस मना करता है क्योंकि उसे तैरना नहीं आता। फिर भी दोनों पानी में कूद जाते हैं और वहाँ से निकल जाते हैं क्योंकि पुलिस की टीम को ऊपर से वापस नीचे आने में बहुत टाइम लगेगा। दोनों एटा के घर जाते हैं और पता चलता है कि उनके पीछे हाथ धोकर जो पड़ा उसका नाम है मिस्टर हैरीमन। ये मिस्टर हैरीमन वही है जो कि उस ट्रेन का मालिक था और अब उसने ठान लिया कि इन दोनों को ख़त्म करना है और मिस्टर हैरीमन ने ही उन छह लोगों की टीम को हायर किया है। सनडेंस कहता है कि अब उन्हें यहाँ से भागना होगा, मतलब कि अमेरिका छोड़ना पड़ेगा। बुच बोलता है कि वो बोलीविया चले जाएंगे, साउथ अमेरिका में एक देश है बोलीविया। एटा भी उनके साथ जाएगी क्योंकि वहाँ स्पेनिश भाषा बोली जाती है और दोनों को स्पेनिश नहीं आती। किसी तरह से तीनों बोलीविया पहुँच जाते हैं। जब तीनों बोलीविया आते हैं तो सनडेंस है परेशान हो जाता है कि बोलीविया में पहुंचकर उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, क्यों? क्योंकि यहाँ बहुत गरीबी और रहने का भी जो जगह है वो ठीक ठाक नहीं है। अब वो लोग क्या करते हैं, यहाँ भी बैंक लूटते हैं। उन्हें स्पेनिश नहीं आती तो एटा थोड़ा उनको स्पेनिश वर्ड से सिखाती है ताकि बैंक लूटने में हेल्प हो सके। दोनों बैंक लूटने में सफल हो जाते हैं और काफ़ी पैसा कमाते हैं। अब जो वहाँ पर की जो पुलिस है, बैंक के क्लर्क ने बता दिया कि दो बदमाश आए हैं अमेरिका से और वो बैंक लूट रहे हैं। कई और बैंक डकैतियाँ वो करते हैं और काफ़ी पैसा कमा लेते हैं और बढ़िया होटल में रहते हैं। बट एक दिन अचानक Butch Cassidy एक बंदे को पहचान लेता है और वो बंदा उन छः ग्रुप में से एक था, मतलब कि वो जो छः बंदे थे वो यहाँ भी आ चुके हैं। ये मिस्टर हैरीमन के ही आदमी हैं, मतलब बोलीविया आ चुके हैं इन दोनों को ख़त्म करने के लिए। एटा कहती है कि यहाँ विदेश में तुम्हें नहीं पकड़ सकते वो लोग। बुच कहता है कि अब वो चोरियाँ छोड़ देंगे और शराफत की ज़िंदगी बिताएंगे। पर्सी गैरिस नाम का बंदा दोनों को जॉब देता है। पासी की खदान मजदूरों की सैलरी का पैसा बैंक से लेकर जाना होता है, बट रास्ते में लोकल डाकू होते हैं तो उन्हें सिक्योरिटी गार्ड का काम मिलता है। जॉब के पहले दिन ही एक अलग चीज़ हो जाती है। रास्ते में अचानक गोलियां चलना शुरू हो जाती हैं और जो पर्सी गैरिस था वो मर जाता है। बुच और सनडेंस किसी तरह अपना आप को बचाने की कोशिश करते हैं। वो जो पैसा होता है सारा डाकू की तरफ फेंक देते हैं। एक तरीके से चाल होती है। डाकू जैसे पैसा आपस में बांट रहे होते हैं तभी दोनों उन सबको उड़ा देते हैं। तो यहाँ ये पता चलता है कि दोनों ने शराफत की कोशिश की, लेकिन यहाँ भी उन्हें खून खराबा करना पड़ा और ये जॉब भी उनके हाथ से जाती है। एटा कहती है कि तुम फार्मिंग का काम करो, लेकिन दोनों कहते हैं ये बहुत मेहनत का काम है और उन्हें फार्मिंग जो है वो नहीं आती, वो खेती नहीं कर सकते। अब एटा बोलती है कि वो वापस अमेरिका जाना चाहती है और दोनों मना भी नहीं करते। क्यों? क्योंकि एटा को फील होने लगा है कि जल्दी दोनों का अंत होने वाला है, क्योंकि जब बोलीविया की पुलिस फोर्स है उन्हें पकड़ लेगी। एटा वापस अमेरिका चली जाती है। अब दोनों नेक्स्ट सुबह एक टाउन में रुकते हैं नाश्ते के लिए, बट उन्हें क्या पता अब क्या होने वाला है। एक जासूस उनकी खबर देता है पुलिस को और अचानक गोलियां चलने लगती हैं और दोस्तों फिल्म का फाइनल एक्ट स्टार्ट होता है। चारों तरफ से गोलियां चलने लगती है। सनडेंस भी पुलिस की टीम पर गोलियां चलाता है और कई को मार देता है, बट बुच कवर देने की कोशिश करता है सनडेंस को, बट दोनों को गोली लग जाती है और दोनों घायल हो जाते हैं। और अब उन्हें पता चला कि ये चार पांच पुलिस वाले नहीं है, बल्कि पूरी बोलीवियन आर्मी यहाँ आ चुकी है उन्हें ख़त्म करने के लिए।
और वो इतनी सारी आर्मी से नहीं लड़ सकते और उनकी गोली भी खत्म हो जाती है। दोनों बुरी तरह घायल हैं। अब आर्मी ने चारों तरफ से उन्हें घेर लिया है। Butch Cassidy कहता है अगर वो दोनों यहाँ से बच गए तो सीधे ऑस्ट्रेलिया जाएंगे, शायद उनके लिए सेफ जगह होगी। ये एक तरीके से मजाक करता है बुच, क्योंकि बुच और सनडांस को पता है कि अब बचने का कोई चांस नहीं है। बट वो सरेंडर नहीं करते और सीधे बोलिवियन आर्मी के सामने आ जाते हैं एक बंदूक लेकर और चारों तरफ से गोलियां चलने लगती हैं और यहीं इस मूवी का एंड होता है, मतलब कि दोनों मारे जाते हैं। तो दोस्तों ये थे Butch Cassidy and the Sundance Kid की स्टोरी। इस फिल्म को सात ऑस्कर नॉमिनेशन मिले थे और जीते थे चार। Best writing, best cinematography, best original song और best background music. Best picture का ऑस्कर नॉमिनेशन भी मिला था इस फिल्म को। बॉक्स ऑफिस पर ये एक सुपरहिट मूवी थी। पॉल न्यूमन और रॉबर्ट रेडफोर्ड ने ज़बरदस्त एक्टिंग की है। फिल्म की फोटोग्राफी ज़बरदस्त है, जो पहाड़ी और नेचर के जो रास्ते दिखाए गए वो बहुत गजब है। फिल्म के कुछ सीन्स, खासकर स्टार्टिंग के सीन और कुछ बीच में जो सीन है वो ब्लैक एंड वाइट में फिल्माए गए हैं। जो आजकल के जो मॉडर्न फिल्म मेकर्स हैं काफ़ी इस ब्लैक एंड वाइट सीन्स को दिखाने की कोशिश करते हैं और फिल्म में प्रेजेंट करते हैं। दोस्तों इस फिल्म का एक प्रीक्वल बना था 1979 में, Butch and Sundance the early days. तो दोस्तों एक फिल्म आपको एक बार देखनी चाहिए, बहुत ज़बरदस्त फिल्म है ये। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, bye bye, be happy and take care.